दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ infinix smart 6 है आपके पास या कोई और मॉडल है इन्फिनिक्स का, तो यहाँ पे आप कॉल फॉरवर्ड कैसे रिमूव कर सकते हैं। कॉल फॉरवर्ड हो रखी है किसी दूसरे नंबर पे, तो हटाने के लिए आप चले जाएंगे डायलर पे। इसके बाद आप यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे जाएंगे। इसके बाद कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप सिम सेलेक्ट कर लेंगे कि जो सिम में आपकी कॉल फॉरवर्ड हो रखी है। तो मेरे पास सिम एक ही सिम है तो इसलिए मैं इस पर क्लिक कर लूँगी। और इसके बाद यहाँ पे आपको call forwarding पे क्लिक करना है और वेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वाले नंबर पे मेरा कॉल फॉरवर्ड हो रखा है। ये आपकी कंपनी का नंबर होता है और अगर यहाँ पे आपने अपना नंबर डाल रखा है यहाँ पे तो आप यहाँ से भी हटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस वाले पे क्लिक कर लूँगी और इसके बाद टर्न ऑफ पे क्लिक कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं कि आपको call setting error आ रहा है, तो यहाँ पे आप ओके कर देंगे और ओके कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, फ़ोन को रीस्टार्ट करना है ऐसे करके। और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, सिम टूल किट है, आप इसको ऐसे टच करके रखेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे क्लियर स्टोरेज कर देंगे। इसके बाद बैक करेंगे और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करेंगे। आपके सामने दोबारा से इसी टाइप का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और इसको आप टर्न ऑफ पे क्लिक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो चुकी है। तो इस टाइप से आप call forwarding रिमूव की प्रॉब्लम को फिक्स कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।